Hi hello to everyone, this is Kavish IAS और आज हम लोग एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है brokenrecord, because बहुत सारे रिकॉर्ड टूटे हैं और ये टॉपिक आपके Mains आंसर राइटिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। GSpaper3 जो कि environment का टॉपिक है, वहाँ पर बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आते हैं जहाँ आपको डाटा प्रोवाइड करना है। और ये जो रिपोर्ट है, ये report United Nation Environmental Programme UNEP का है। ये लेटेस्ट रिपोर्ट है जिसका टाइटल brokenrecord है, क्योंकि बहुत सारे रिकॉर्ड जो है ना वो टूटे हैं। तो यहाँ से जो डाटा मैं आपको दूंगा उसको आपको notes बनाना है और जब Mains आंसर राइटिंग करिएगा ना तो ज़रूर ये सारे डाटा को आप लिखिएगा और ये मेंशन ज़रूर करिएगा कि ये यूएन के डाटा हैं। ओके, इससे क्या होगा, आपका जो आंसर राइटिंग है वो और ज़्यादा बेटर होगा। So let's start this topic. क्या है इस टॉपिक में वो देखते हैं। You can see out here United Nation का लेटेस्ट रिपोर्ट है जिसका नाम brokenrecord है। ये इंडिकेट कर रहा है कि जो greenhouse gas emission है ना वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ रहा है, जिसकी वजह से जो हम लोगों ने कभी सीलिंग लगाया हुआ था कि 1.5 डिग्री सेल्सियस से नहीं बढ़ने देंगे, 2 डिग्री सेल्सियस से नीचे ही रखेंगे, लेकिन इतना ज़्यादा greenhouse gas emission हो रहा है कि जो टेम्परेचर की सीलिंग सेट की गई थी कभी पेरिस एग्रीमेंट में, वो ब्रीच होने की पूरी तरह से संभावना है। वही ये रिपोर्ट जो है वो डिस्कस कर रहा है। नाउ आपको कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट को भी समझना पड़ेगा कि greenhouse gas emission होता क्या है। पहले तो आप समझिए कि जितने सारे भी फॉसिल फ्यूल हैं ना, उसको आप जब बर्न करते हैं तो उसके कुछ रेसिड्यूल होते हैं और वो जो रेसिड्यू होते हैं वो कहीं ना कहीं आपके greenhouse gas होते हैं। फॉर एग्जाम्पल carbon डाइऑक्साइड हो गया, सल्फर डाइऑक्साइड हो गया, नाइट्रोजन के बहुत सारे ऑक्साइड्स होते हैं, उसके बाद मीथेन हो गए। ये सारे गैसेस जो होते हैं ना वो क्या करते हैं, एक ब्लैंकेट की तरह काम करते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ से देखिए ये धुआं निकल रहा है। अब ये धुआं क्या होता है, एक तरह से ट्रैप कर लेता है। मान लीजिए ये ब्लैंकेट बन गया है आपका धुआं का। अब यहाँ से जो सनलाइट कभी ना कभी आया था वो जब वापस जाने लगेगा ना तो वो जा नहीं पाएगा, क्योंकि ये जो ब्लैंकेट बन गया है ना धुआं का, वो क्या करेगा, उसे ट्रैप कर देगा। और वो जो ट्रैप्ड सनलाइट होगा, वो जो ट्रैप्ड हीट होगा ना, वो क्या करेगा, ये पूरे हमारे अर्थ को और ज़्यादा गर्म कर देगा। And that is nothing but global warming. Now ये जो greenhouse gas emission है ना, ये अपने पीक पर है अभी इस समय पर, और यही ये जो रिपोर्ट है वो बताने की कोशिश कर रहा है। Now you can see out here in this slide मैंने ये डाला है कि पेरिस एग्रीमेंट जो था वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑफकोर्स 2015 में पेरिस एग्रीमेंट हुआ, बहुत सारे जो लीडर्स हैं वो यहाँ पर पहुँचे और ये सारे लीडर्स ने मिल करके एक डिसीजन लिया। मोदी जी भी पहुंचे थे ऑफकोर्स। वहाँ पर ये डिसीजन हुआ कि हम लोग क्या करेंगे ना, ग्लोबल टेम्परेचर जो है उसको 2 डिग्री सेल्सियस से बढ़ने नहीं देंगे। जितना कोशिश होगा वो 2 डिग्री सेल्सियस से नीचे रखने का कोशिश करेंगे, या फिर प्री इंडस्ट्रियल लेवल, अगर मैं बोलूँ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जब स्टार्ट हुआ था उससे पहले का जो आपका टेम्परेचर है उससे डेढ़ डिग्री सेल्सियस नहीं बढ़ने देंगे। तो ये हमारा टारगेट उस समय सेट हुआ था। लेकिन ये जो रिपोर्ट है वो हाईलाइट कर रहा है कि जो प्रोग्रेस अभी हो रहा है वो बहुत ही स्लो है। You can see out here the report highlight that progress has been slow since the Paris agreement. जब से पेरिस एग्रीमेंट हुआ है तब से जितना करना चाहिए था वर्क, जितने सारे भी डेवलप्ड कंट्री हैं खासकर उन्हें जितना करना चाहिए था उतना हुआ नहीं है। You can see out here, यहाँ पर बहुत सारे कंट्री ने ये प्रॉमिस किया था कि वो नेट जीरो carbon एमिशन को अचीव करेंगे, मतलब carbon का यूज, फॉसिल फ्यूल का यूज ही करना बंद कर देंगे। और उसके लिए उन्होंने क्या किया है, एक टारगेट सेट किया है। You can see out here, अगर बात करूं ये यूरोपियन नेशंस का ना, तो उनका अगर हमें देखने को मिलता है कि 2030, 35, 40, 45 तक हमें मिलता है कि बहुत सारे कंट्री बोल रहे हैं। इवन अगर मैं फ्रांस की बात करूं और इंग्लैंड की बात करूं ना, तो वो सब 2050 तक रखे हुए हैं। You can see out here USA और कनाडा ने भी 2050 तक का टारगेट रखा है कि हम क्या करेंगे, उस समय तक carbon यानी फॉसिल फ्यूल का यूज करना बंद कर देंगे। You can see out here, यहाँ रशिया है या फिर चाइना है, ब्राजील है, ये सबने कहा है कि हम 2060 तक carbon एमिशन करना बंद कर देंगे। हमारा भारत भी इसमें है और भारत का ये कहना है कि हम 2070 आते आते क्या करेंगे, carbon एमिशन को पूरी तरह से जीरो कर देंगे। ये सारे कंट्री का एक प्रॉमिस है कि आगे चल करके वो carbon एमिशन को कम करेंगे। अगर नहीं कम करेंगे ना तो जो ग्लोबल टेम्परेचर है ना वो बहुत ही ज्यादा बढ़ जाएगा। इवन 3 डिग्री सेल्सियस, जो प्री इंडस्ट्रियल लेवल में जो टेम्परेचर था उससे 3 डिग्री सेल्सियस ज्यादा बढ़ जाएगा। अभी का करंट सिचुएशन में हम लोग ये चीज़ झेलते हैं, हम लोगों को लगती है कि इस बार की जो गर्मी है ना वो और ज़्यादा गर्म है, जो हमारा क्लाइमेटिक कंडीशन हुआ करता था उसमें बहुत ज़्यादा चेंजेस आया है। ये सारा चीज़ हम लोग डे टू डे लाइफ में फील कर रहे हैं। You can see out here, अगर हमें टेम्परेचर इंक्रीज 2 डिग्री सेल्सियस के नीचे रखना है ना तो हमें कम से कम 28% जो एमिशन है उसको 2030 तक कम करना होगा। और अगर हमें 1.5 डिग्री सेल्सियस कम करना है ना तो 42% रिडक्शन करना पड़ेगा, 42% अभी का जो एमिशन है उसको कम करना पड़ेगा। लेकिन एमिशन तो और ज़्यादा बढ़ेगा ही बढ़ेगा। किस तरह से क्या हमारा रोड मैप होना चाहिए वो अभी तक पूरी तरह से क्लियर नहीं है ना। आपको ये भी बात समझना पड़ेगा, आप सोच रहे होंगे कि भारत 2070 तक क्यों रखा हुआ है, क्योंकि जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना वो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंशिएटेड है। I mean to say that बहुत सारे कंट्री का जो कंट्रीब्यूशन होगा वो ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि उन्होंने बहुत ही ज़्यादा carbon एमिशन किया है। जैसे कि मैं बात कर रहा हूँ यूएसए का, यूएसए ने बहुत ही ज़्यादा environment को डैमेज पहुंचाया है, यूरोपियन यूनियन ने पहुंचाया है, लेकिन भारत तो अभी तक कुछ भी स्टार्ट ही नहीं किया है। उसको डेवलपमेंट करने के लिए उसके फॉसिल फ्यूल की ज़रूरत पड़ेगी और इसीलिए भारत का जो टारगेट है वो 2070 तक है कि 2070 तक हम क्या करेंगे, नेट जीरो कार्बन एमिशन करेंगे। भारत ऐसा नहीं है कि environment को पॉल्यूट करना चाहता है, लेकिन अगर भारत को अपना पॉपुलेशन को सपोर्ट करना है, डेवलपमेंट करना है, तो उसके पास जो फॉसिल फ्यूल है उसका यूज वो जरूर करेगा। ये पॉइंट को आप जरूर दिमाग में रखिएगा। और धीरे-धीरे अगर मान लीजिए कि थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज या फिर जो डेवलपिंग कंट्रीज है ना, उनको भी carbon न्यूट्रल बनना है, तो उसके लिए भी जो आपके यूएसए हैं या फिर यूरोपियन यूनियन है ना, उनको स्टेप अप करना पड़ेगा। उनको क्या करना पड़ेगा, मनी प्रोवाइड करना पड़ेगा, टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करना पड़ेगा। वो टेक जो वो लोग डेवलप किए हैं वो अगर इस सेक्टर में इंडिया को देते हैं तो इंडिया भी क्या करेगा, कम से कम कार्बन एमिशन करेगा। अब पूरे दुनिया को एक साथ आना पड़ेगा और इस प्रॉब्लम को एक साथ ही आप क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। बिकॉज ओवरशूट हो रहा है जो टेम्परेचर प्रोडक्शन था, मान लीजिए कि हमारा टेम्परेचर का टारगेट यहाँ तक था, ठीक है, लेकिन जो एमिशन बढ़ा है उसके वजह से ग्लोबल वार्मिंग भी बढ़ा है। You can see out here temperature और जो आपका एमिशन है दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनली चल रहे हैं। जितना आप एमिशन कर रहे हैं उतना ज़्यादा जो टेम्परेचर है वो हाई हो रहा है। और एक रीज़न आएगा कि जब तक हम लोग सोचे थे कि इतना ही टेम्परेचर रखना है, वो टेम्परेचर भी जब बाहर निकल जाएगा, that we call temperature overshoot. Now you can see out here, ये रिपोर्ट ये कह रहा है ना कि जो भी कमिटमेंट थे पेरिस एग्रीमेंट में, अगर उसको ले भी लिया जाए, कंसिडर कर लिया जाए जो भी कमिटमेंट को, फिर भी टेम्परेचर जो है वो ओवरशूट करेगा। कितना भाग जाएगा, ढाई डिग्री सेल्सियस से 2.9 डिग्री सेल्सियस का ओवरशूट होगा by the end of this century. हमें जहां पर 2 डिग्री सेल्सियस से कम रखना है, लेकिन 3 डिग्री सेल्सियस भागने का अनुमान ये बता रहा है। अब सोचिए किस तरह का सिचुएशन होगा, कितना ज़्यादा गर्मी बढ़ेगी, उससे कितना ज़्यादा प्रॉब्लम होगा पूरे वर्ल्ड को। फॉर एग्जाम्पल मैं एक एग्जाम्पल के तौर पर आपको समझाता हूँ, आपको शायद समझ में आ जाएगा कि मान लीजिए ग्लेशियर जो है ना वो पिघलना शुरू हो जाएंगे और अभी ही बहुत सारे ऐसे कंट्रीज हैं जहां पर फ्लडिंग की सिचुएशन बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है। फॉर एग्जांपल मालदीव ले लेते हैं, बांग्लादेश ले लेते हैं, इनका जो समुद्र तल है उससे जो ऊंचाई है वो बहुत ही कम है। तो जब आपका वाटर लेवल बढ़ेगा ना ओशियन में, तो ये सब क्या हो सकते हैं, पानी के अंदर जा सकते हैं। तो ग्लोबल वार्मिंग के वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिल सकते हैं in the near future. Now ये डाटा भी बहुत इंपॉर्टेंट है। करंट एमिशन ट्रेंड क्या है, मैं बोल रहा था ना कि बहुत सारे डाटा हैं जिसको आपको क्या करना है, अलग से नोट करके रख लेना है। अगर एमिशन इन 2022 की बात करें तो 1.2% बढ़ा है 2021 से, और वो कंट्रीब्यूट करता है 57.4 बिलियन टन हम लोगों ने एमिशन किया है।
देखिए, जब पेंडेमिक का पीरियड था तो बहुत ज़्यादा ड्रॉप हुआ था। वो हम लोग सब जानते हैं कि जो पेंडेमिक का समय था उस समय environment को बहुत बेनिफिट हुआ है। भले ही कितने लाखों लोग हमारे मारे गए उस दौर में, लेकिन जो पेंडेमिक का समय था उसमें क्योंकि बहुत सारी गाड़ियां नहीं चल रही थी, वहाँ पर कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ रुके हुए थे, जो भी डेवलपमेंटल वर्क होता है वो एक तरह से स्टिल हो गया था, जिसके वजह से जो एमिशन था वो बहुत ज़्यादा गिर गया था। You can see out here despite a 4.7% drop, उतना ड्रॉप हो गया था पेंडेमिक के समय में, लेकिन जो प्री पेंडेमिक लेवल है उसको हम लोगों ने 2023 में क्या कर लिया है, अचीव कर लिया है। सो ऑफ कोर्स प्रॉब्लम जो है वो कंटिन्यूड है और इस प्रॉब्लम की वजह से बहुत सारे इंपैक्ट हमें झेलने पड़ेंगे। क्या-क्या इंपैक्ट है आप देख सकते हैं। 2021 की अगर बात करें ना तो you can see out here 0.93 degree Celsius का राइज हमें देखने को मिल रहा है, जुलाई हॉटेस्ट मंथ रिकॉर्ड में है। और अगर आप इस साल की बात करते हैं ना तो सितंबर of the current year recorded the hottest global average temperature at 1.8 degree Celsius. तो आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा हाई टेम्परेचर हमें देखने को मिल रहा है। और अगर इसी तरह से डिले करते रहें तो ऑफकोर्स ये अर्थ रहने लायक तो रहेगा नहीं। पर सॉल्यूशन और रिकमेंडेशन क्या क्या है उसको थोड़ा सा देख लेते हैं। रिपोर्ट एम्फेसाइज करता है कि हमें ग्रेटर और फास्टर एमिशन रिडक्शन करना होगा। देखिए, ग्रेटर और फास्टर एमिशन रिडक्शन करना तो होगा, पर कैसे करना होगा, उसके लिए टेक्नोलॉजी जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। जितना ज़्यादा सोलर टेक्नोलॉजी में आप इन्वेस्ट करेंगे, जितना सोलर पैनल्स के दाम कम होंगे, उतना ज़्यादा इंडिया क्या करेगा, इसको अडॉप्ट करेगा। भारत को कोई ज़रूरी नहीं है कि वो क्या कर रहा है, कोल से ही इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करे। सोलर के लिए भी इंडिया बहुत ही ज़्यादा सुटेबल है। यहाँ से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो गुजरता है। हमारा मोस्ट ऑफ द रीजन जो इंडिया का है वो सोलर पैनल को लगा सकता है बट अफोर्ड नहीं कर सकता है। और इसके लिए जितना टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट होगा उतना ज़्यादा क्या होगा, प्राइस गिरेगा और तब भारत के लिए क्या होगा, वो ईजी होगा। तो ग्रेटर और फास्टर एमिशन रिडक्शन करने के लिए इंडिया को इंक्लूड करना होगा। भारत का जो 2070 का टारगेट है उसको अगर 2050 में लाना है तो भारत को वो टेक देना होगा जो टेक अभी मौजूद है यूएसए जैसे कंट्रीज के पास ना। ये रिपोर्ट क्या कर रहा है, रिचेस्ट कंट्री को सबसे पहले बोल रहा है कि आप क्या हैं, हिस्टोरिकली रिस्पॉन्सिबल हैं। मैंने ये बात आपको अभी बताया कि हिस्टोरिकली यूएसए और यूरोपियन के जो देश हैं ना वो ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल हैं ये इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन के लिए। तो सबसे पहला उनकी जिम्मेदारी बनती है कि वो क्या करें, जीरो carbon एमिशन को अचीव करें। उसके बाद फिर हम लोगों ने तो अभी तक कुछ किया ही नहीं है और ऐसा नहीं बोल रहे हैं कि हमें करना है, लेकिन जो डेवलपमेंट है ना उसके लिए हमें करना पड़ेगा। सो इसीलिए सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, आप क्या करिए, जीरो एमिशन को अचीव करिए और उसके बाद फिर हमें ज्ञान दीजिए और ऑफकोर्स हम लोग आगे करेंगे ही इस चीज को। Now urgent global action required है पूरे विश्व में जितने सारे भी जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं उन्हें क्या करना पड़ेगा, इस प्रॉब्लम की गंभीरता को समझनी होगी, साथ बैठना होगा और जो भी सॉल्यूशन है उसको इम्प्लीमेंट करना होगा, सिर्फ और सिर्फ बोलने से ये काम चलेगा नहीं, क्योंकि ये रिपोर्ट ये कह रहा है कि लिटिल टाइम बचा हुआ है वर्ल्ड के पास climatechange को एड्रेस करने के लिए, बिकॉज ऑफ कोर्स 3 डिग्री सेल्सियस बहुत ही ज़्यादा होता है। अगर इतना गर्मी बढ़ जाएगा तो बहुत सारे एडवर्स इफेक्ट हमें अपने अर्थ पर देखने को मिलेंगे, खासकर ऐसे कंट्री के लिए जिनका समुद्र तल से ऊंचाई बहुत ही कम है। ये ना ही सिर्फ हमारा एग्रीकल्चर पैटर्न को डिस्टर्ब करेगा जिससे कि फूड इनसिक्योरिटी आएगी, ये पूरा हमारा लाइवलीहुड को ही डिस्ट्रॉय कर सकता है climatechange. सो प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा आ सकते हैं। जो सिचुएशन है वो ये रिपोर्ट ने सामने रखा है। ये सारे डाटा को आप कलेक्ट करिए, कहीं ना कहीं जरूर यूज होगा। That's it for this video, thank you.